डैट पूल और स्पाइडर मैं ने मिलके कॉमिक्स में कवी विलंस का सामना किया है और उन्हें हराया भी है पर क्या होगा अगर इन दोनों के ही बीच में फाइट हो जाए तो फिर ये फाइट इन दोनों में से कौन जीतेगा चलो जानते हैं तो बात करें अपने स्पाइडर मैं की तो अपने स्पाइडर मैं के पास सूपर यूमन इस्ट्रेंथ, एजिलिटी, रिफ्लेक्स, ज्यूराबिटी जैसे नॉर्मल पाउर्स तो है ही पर इन सब के अलावा अपने स्पाइडी के पास वेब सूटिंग, डिजन्ट हिलिंग फ जान भी बचाया है तो इन सब से तुम्हें अंदाजा लगी गया होगा कि अपना इस्पाइडी कितना ज्यादा पाउर्फुल है तो अब बात करें अपने संकी डेटपूल की तो डेटपूल के पास इस्पाइडे मैं की हितारा सूपर युमने स्ट्रें तैजिलिटी रिफ् और उसके दम पे कॉमिक्स में कुछ कमाल की फीट्स को एचिव किया है जैसे कि उसने कॉमिक्स में कई बात और के मियॉनिर को उठाया है और यहां तक कि डेटपूल ने कई बर अपने बाड़ी के डिस्ट्रॉई होने के बाद भी खुद को रिजन रेट किया है तो ही बता दू कि that battle में Deadpool is fight का clear winner होगा क्यूंकि उसके पास regenerative healing factor है जिसके वैसे उसे मारना लगबग लगबग impossible हो जाता है पर versus battle में अगर spider man Deadpool पे hold back करना बंद कर देता है तो अपने strength और intelligence के दम पे spider man Deadpool को easily अरा देगा तो ये तो था मेरे opinion अपना opinion तुमनों comment box में बताना और वीडियो अच्छे लगाओ तो वीडियो को like करना चैनल को subscribe करना और ghost rider versus red hal का comparison देखने के लिए इस वीडियो को जरूर check out करना